देवर्षि नारद गए भगवान नारायण से अपनी बात बताने के लिए। अब देवर्षि नारद सोचे कि कोई ऐसी बात भगवान नारायण हमसे पूछ देते ताकि हम अपनी बात कह देते। भगवान नारायण तो सब जानते हैं, उनसे तो कुछ छिपा नहीं है। भगवान नारायण ने अचानक से पूछ लिया। क्या पूछा? कि बहुते दीनना कीन्हा मुनिदाया। हे ना हे देवर्षि नारद, बड़े दिनों बाद आपने दया की, बड़े दिनों बाद आपने कृपा की, कहाँ थे आप? अब तो बस मिल ही गया। देवर्षि नारद अपनी सारी सारी गाथा गा गए। हम कामदेव को जीत लिए, क्रोध को जीत लिए, ये किया वो किया, कामदेव को परास्त किया, भगवान नारायण की कृपा से मैंने सब कुछ कर लिया। ऊपर से तो कह रहे हैं भगवान नारायण की कृपा से, और मन में चल रहा है सब हमने ही किया है। भगवान सब जान गए। भगवान नारायण ने सोचा ये मेरा जो बालक है इसके हृदय में अब अहंकार रूपी बीज पल रहा है, और अगर इसे समाप्त नहीं किया गया तो ये जल्दी ही बड़ा वृक्ष बन जाएगा, इसलिए जल्दी से काटा जाए। भगवान नारायण ने एक माया रची, माया का नगर बना दिया, श्रीनगर जिसका नाम हुआ। उसी में एक राजा रहने लगे शीलनिधि, उनकी एक राजकुमारी हुई विश्वमोहिनी। सब रहने लगे। देवर्षि नारद जब आगे बढ़े तो देखा तो बड़ा सुंदर नगर है, लेकिन इससे पहले तो कभी दिखा ही नहीं, अचानक से नगर कहां से आ गया? चलो देखता हूं, पता करता हूं क्या है कैसा है। देवर्षि नारद गए उस नगर में, तो जब राजा के पास गए, राजा ने बड़ा ही सेवा सत्कार सम्मान किया। उनकी जो बिटिया विश्वमोहिनी थी, विश्वमोहिनी जब आई देवर्षि नारद को प्रणाम करती हैं। राजा कहते हैं महाराज ये हमारी बिटिया है, और आप हमारी बिटिया के जरा हाथ देख करके बताइए इसके हाथ में इसके भविष्य में क्या लिखा है। महाराज वो तो विश्वमोहिनी थी। अब विश्वमोहिनी इतनी सुंदर कि देवर्षि नारद हाथ नहीं देखे, चेहरा देखने लगे। अब चेहरा ही देखने लगे। राजा ने कहा महाराज हमने चेहरा देखने को नहीं कहा, हमने हाथ देखने को कहा है। हाँ हाँ देख रहा हूं देख रहा हूं, और चेहरा देखे जा रहे। चेहरे पर से नेत्र हटते ही नहीं महाराज के, देखे ही जा रहे। अंत में बहुत कहने के बाद देवर्षि नारद ने हाथ देखा और उसी में चेहरा भी देख रहे, हाथ भी देख रहे, चेहरा भी देख रहे, हाथ भी देख रहे। देवर्षि नारद उल्टा पड़ गए। उस कन्या के हाथ में लिखा था कि इस कन्या का विवाह जिससे होगा वो तीनों लोकों का स्वामी होगा, अमर होगा, नरनाग किन्नर मिलके उसकी सेवा करेंगे, सब उसकी पूजा करेंगे।
देवर्षि नारद ने सोचा, बताओ इतनी कृपा, इतना बढ़िया इस कन्या से विवाह करने के पश्चात, लेकिन नारद जी ने तो उल्टा पढ़ लिया। उस कन्या के हाथ में तो लिखा था कि जिससे विवाह होगा वो तीनों लोकों का स्वामी होगा, और देवर्षि नारद ने पढ़ लिया कि इस कन्या का विवाह जिससे होगा, विवाह होने के बाद वो तीनों लोकों का स्वामी बन जाएगा। अब नारद जी ने सोचा ये तो बहुत बढ़िया है, इतनी सुंदर कन्या भी है, मैं तीनों लोकों का राजा बन जाऊंगा, सब मिलके सेवा करेंगे, मेरी पूजा करेंगे, कितने ठाट बाट होंगे, बड़ा आनंद होगा। देवर्षि नारद सोचे लेकिन ये कन्या मिलेगी कैसे? कहा महाराज जी बताओ इनका विवाह कब है? महाराज ने कहा बस आज ही स्वयंवर रखा है। अरे राम, ये तो बिल्कुल टाइम नहीं है, अब क्या करूं, अब तो समय भी नहीं कि तपस्या करके और भगवान से वरदान मांगूं कि इनको हमें दे दो आप। अब क्या करूं, एक काम करता हूं, चलो यही भगवान नारायण को बुलाता हूं, भगवान से वरदान मांग लूंगा। और देवर्षि नारद भगवान को वहीं बुलाने लगे। जैसे भगवान नारायण को बुलाया, भगवान नारायण प्रकट हो गए। कहे ऋषिवर कैसे कैसे याद किया हमें बताइए। अब देवर्षि नारद की स्थिति देखिए कितनी बड़ी भूमिका बना रहे हैं। देवर्षि नारद ने कहा अब सरकार एक बात बताऊं? हाँ, जब भगवान भोलेनाथ के पास जाता हूं ना और उनके वाम भाग में माँ पार्वती को देखता हूं और उनके छोटे छोटे बच्चे, इतना सुंदर लगता है देख करके, भरा पूरा परिवार, आनंद आ जाता है। भगवान नारायण ने कहा हाँ भाई, भरा पूरा परिवार रहता है, बाल बच्चे रहते हैं, अच्छा ही लगता है। और प्रभु जब उससे आगे बढ़ता हूँ, ब्रह्मा जी के पास जाता हूँ, देखता हूँ उनके साथ में भी मैया बैठी रहती, बड़ा सुंदर लगता है। हाँ हाँ बिल्कुल। और महाराज सबसे सुंदर तो तब लगता है जब आपके पास जाता हूँ और आपके चरणों की सेवा माँ लक्ष्मी कर रही होती है, तब तो आनंद आ जाता है देख करके। हाँ हाँ वो तो करती हैं, अच्छी बात है, विवाह करना चाहिए। लेकिन प्रभु जब अपने आप को देखता हूं ना तो मेरा मन खिन्न हो जाता है। मैं अकेला आदमी, घर में आने के बाद किसी से अपनी बात ना कह पाओ, कोई दुख सुनने वाला नहीं, कोई सेवा करने वाला नहीं। तो भगवान नारायण ने कहा कहना क्या चाहते हैं, विवाह करेंगे क्या? तो विवाह अगर करेंगे तो व्यवस्था की जाए, कन्या देखी जाए। देवर्षि नारद ने नहीं सरकार, कन्या नहीं देखनी, कन्या पहले से तैयार बैठी है। अच्छा हाँ सरकार, कन्या भी तैयार है, बाराती तैयार है, मंडप सब तैयार है। कहा कमी किस बात की है? कहा कमी सिर्फ एक बात की है, आपसे हमें कुछ उधार चाहिए। अच्छा उधार क्या चाहिए? तो देवर्षि नारद कहते हैं कि आपन रूप देहु प्रभु मोही। प्रभु ये जो आपका चेहरा है ना, ये हमको उधार दे दीजिए। अब भगवान नारायण सोचे, वाह बेटा, चेहरा हमार ब्याह तोहार, ये कहीं होता है क्या भाई? विवाह कोई करने जाए तो जूते उधार ले ले, गाड़ी उधार ले ले, कपड़े उधार ले ले, लेकिन अब कोई कहे चेहरा उधार दे तो ये तो वही बात हुई, कन्या दिखाओ कोई और, विवाह कराओ किसी और से, ऐसा थोड़ी होता है। लेकिन उसी समय देवर्षि नारद के मुख से एक और बात निकल पड़ी। क्या निकली? कि जेहि विधि नाथ होई हित मोरा, करऊं सुवेगी दास मैं तोरा। प्रतिदिन भगवान के पास जब बैठिए ना तो आप भी यही चौपाई गाइए, प्रभु जिस प्रकार से मेरा हित हो आप वही करिए। देवर्षि नारद कहते प्रभु जिस प्रकार मेरा हित हो आप वही करिए, लेकिन जल्दी करिए, टाइम बिल्कुल नहीं मेरे पास। उधर वरमाला शुरू है। भगवान नारायण ने कहा हित हित नहीं करूंगा, आपका परम हित करूंगा, चिंता न करिए। और भगवान नारायण ने बंदर का स्वरूप बना दिया, भयंकर बंदर का चेहरा बना दिया देवर्षि नारद का। लेकिन ध्यान दीजिएगा, चेहरा तो बंदर का बनाया लेकिन हाथ पांव अपना दिया। अब मोबाइल तो था नहीं कि देख ले कि चेहरा कैसा दिख रहा है। देवर्षि नारद ने जब हाथ देखा, पांव देखे, अरे बढ़िया सुंदर भगवान नारायण का मिला, लेकिन चेहरा नहीं देख पाए। अब भयानक बंदर का स्वरूप बना करके देवर्षि नारद चले, सीना चौड़ा करके एकदम आनंद में, आज इतने खुश हैं, प्रसन्न है कि क्या कहा जाए। लेकिन आप ध्यान दीजिए, ये स्वरूप किसी को दिखाई नहीं पड़ा, किसी को दिखाई नहीं पड़ा। किसको दिखाई पड़ा? सिर्फ विश्व मोहिनी को दिखाई पड़ा और भगवान शिव के दो रुद्रगण थे उनको दिखाई पड़ा। बाकी सबको देवर्षि नारद के रूप में दिखाई पड़ रहे हैं। गणों को भी नहीं दिखाई पड़ रहा था। लेकिन भगवान शंकर ने अपने गणों को भेजा हुआ था वहां पे। क्यों? जाकर के लाइव टेलीकास्ट करना। जैसे यहाँ पे भैया लोग कर रहे हैं ना लाइव टेलीकास्ट, वैसे ही बाबा ने कहा लाइव चलाना, भाई मुझे लाइव देखना है क्या चल रहा है वहां पे। तो गणों ने कहा सरकार हमें तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। बाबा ने कहा अभी अभी कुछ करता हूं मैं। भगवान नारायण से कहा भाई उनको भी दो ऐसा सिस्टम कि वो भी लाइव दिखा सके।
उन गणों को भी दिखाई देने लगा। अब जब देवर्षि नारद पहुंचे, जाने के बाद लोगों से पूछते, ये बताओ कन्या गेट नंबर कौन से आएगी? लोगों ने कहा भाई कन्या गेट नंबर वन से आएगी। देवर्षि नारद वन से प्रवेश किए। अब जितने राजा महाराजा देवता बैठे थे सब अपने अपने स्थान पे खड़े हो गए, ये जानकर कि ये संत हैं। और देवर्षि नारद को लगा कि आज हम इतने सुंदर दिखाई पड़ रहे कि सब मेरे सम्मान में खड़े हैं, ब्रह्म में जी रहे हैं। अब जैसे ही जा करके एकदम पहले नंबर सिंहासन पे बैठे, कहीं से मिस्टेक कोई ना हो जाए, पहले नंबर पे बैठ गए। तो जो भगवान के दो रुद्रगण थे उन्होंने जब पीछे से देखा तो आपस में बात करने लगे, ओ हो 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 कितना सुंदर राजकुमार आया है आज। एक ने कहा तुम किसकी बात कर रहे हो? तो दूसरा कहता वो जो पहले नंबर पे बैठा है ना उसी की बात कर रहा हूं। अब तो देवर्षि नारद और टाइट होकर के बैठ गए, हमारी चर्चा चल रही है, आज हम बड़े सुंदर दिखाई पड़ रहे हैं, आज तो माला महाराज कहीं नहीं जानी है, माला तो मुझे ही मिलनी है। विश्व मोहिनी आई वरमाला लेकर के, और जैसे ही देवर्षि नारद को देखा, जिस पंक्ति में देवर्षि नारद बैठे थे उस पंक्ति में विश्व मोहिनी गई नहीं, और दूसरे पंक्ति में विश्वमोहन बैठे थे। विश्व मोहिनी जा करके विश्वमोहन के गले में माँ ने वरमाला पहना दिया। बोली लक्ष्मी नारायण भगवान की
जय हो।
जाके वरमाला तो पहना दिया। इधर गणों ने बाबा के पास सूचना पहुंचाई, बाबा बहुत गड़बड़ हो गई। भगवान शंकर ने पूछा हुआ क्या? कहा माला नहीं पड़ी। कहा फिर कहाँ गई? कहा विश्वमोहिनी ने तो सिर्फ एक बार देखा और दोबारा पलट के देखा ही नहीं। बाबा समझ लिए। क्या समझ लिए? बाबा जान गए कि अब मुझे क्या करना है। अच्छा, विश्वमोहिनी ने पलट के क्यों नहीं देखा? इसका एक कारण है। भगवान शंकर ने वही निश्चय कर लिया। क्या निश्चय किया? कि आज के बाद मैं भगवान का बंदर बन के जाऊंगा। क्यों? बाबा कहते हैं कि जो भगवान का बंदर बन जाता है उसके तरफ माया मुड़ के भी नहीं देखने जाती है। लेकिन बंदर भी दो प्रकार के होते हैं, एक पालतू बंदर होते हैं और एक फालतू बंदर होते हैं। पालतू बंदर कौन से होते हैं? आपने देखा होगा शायद, अब तो बहुत कम हो गया है। पहले गांव में आते थे ना वो बंदर का नृत्य दिखाने के लिए, मदारी दिखाने के लिए, तो बंदर से पूछते थे ससुराल कैसे जाओगे, तो लाठी पकड़ के बताता था ऐसे ऐसे जाऊंगा। तो उसके गले में पट्टा बंधा रहता था। अब वो मदारी दिखाए न दिखाए, उसे पैसे मिले न मिले, लेकिन उसे अपने खाने की चिंता नहीं है।
क्यों? क्योंकि वो जानता है मेरा मालिक बैठा है, मेरे खाने पीने हर चीज की व्यवस्था मेरा मालिक करेगा। लेकिन जो फालतू बंदर हैं वो इस पेड़ से उस पेड़ पर, उस पेड़ से उस पेड़ पर, कोई पूछने वाला नहीं है। उसी प्रकार से अगर बनना है तो भगवान के पालतू बंदर बनिए। और पालतू बंदर कौन है? जिसके माथे पर तिलक है, जिसने अपने गले में कंठी धारण की है, जिसने अपने हाथ में रक्षा सूत्र बांधा हुआ है, जो भगवान की भक्ति में लीन है, जो भगवान पर जिसको विश्वास है, वो भगवान का पालतू बंदर है। और वो ये जानता है कि मैं कुछ काम करूं न करूं, चाहे कुछ भी हो जाए, मेरा मालिक बैठा हुआ है, मुझे मेरे खाने पीने की कोई चिंता नहीं है। अब आप बताओ, भगवान के पालतू बंदर बनोगे कि फालतू बंदर? हैं? कौन कौन पालतू बंदर बनेगा? भाई हम तो बनेंगे, हम तो हैं ही, बनेंगे क्या? अच्छा, बीच वालों को भी संकोच है। तो बनना है तो भगवान के पालतू बंदर बन के रहिए। और जो भगवान के पालतू बंदर बन के रहते उनको अपने खाने पीने की कोई चिंता नहीं करनी पड़ती। क्यों? क्योंकि वो मालिक बैठा हुआ है नचाने के लिए, कोई चिंता नहीं करनी। भगवान शंकर क्या बन के आए? बंदर बन के आए, हनुमान जी का वेश धारण किया। अब नारद जी बैठे बैठे सोच रहे हैं आखिर मिस्टेक हुई कहां से? हम तो नंबर वन पे बैठे भी थे, सुंदर भी दिखाई पड़ रहे थे, फिर भी माला नहीं मिली, माला दूसरे के पास कैसे गई? गणों ने कहा, ए बाबा, इस स्वरूप में इस जन्म में तो क्या अगले सात जन्म में माला मिलने वाली नहीं है, अपना चेहरा तो देखो। और जब देवर्षि नारद ने अपना चेहरा देखा, भयानक बंदर का चेहरा, भयानक बंदर का चेहरा। देवर्षि नारद क्रोध में आ गए। दई हूं श्राप की मरी हूं जाई, जगत मोर उपहास कराई। आज या तो भगवान को श्राप दूंगा या अपने प्राण त्याग दूंगा, मर जाऊंगा मैं। इतना बड़ा अपराध किया भगवान ने, इतना बड़ा कपट किया, लेकिन अभी तक ये नहीं पता था कि विवाह भी भगवान ही करके ले गए। अभी सिर्फ यही पता था कि मेरा चेहरा ऐसा बनाया। भगवान नारायण बैठे बैठे सोच रहे हैं, बाबा इतने क्रोध में आ रहे हैं, लेकिन क्षीर सागर पहुंचते पहुंचते इनका क्रोध शांत हो जाएगा, इसलिए चल के अग्नि में और घी डाला जाए। फिर क्या किया, गरुड़ जी को लिया, एक तरफ माँ लक्ष्मी को बिठाया और एक तरफ विश्व मोहिनी को बिठाया, और दोनों को लेके चल पड़े।
और जैसे ही चले रास्ते में देवर्षि नारद से टकरा गए। बाबा बड़े क्रोध में जा रहे, कहाँ जा रहे, बड़े क्रोधित दिखाई पड़ रहे, सब ठीक तो है? अब तो देवर्षि नारद ने देखा, ये तो वही विश्व मोहिनी है जिससे मैं विवाह करना चाहता था। अरे इतना बड़ा कपट आपने मेरे साथ किया, इतना बड़ा छल आपने मेरे साथ किया। अरे मैं जान गया आप महाकपटी हैं, जो भी आपसे प्रेम करता है उसे सिर्फ और सिर्फ दुख देते हैं, उसका साथ आप कभी नहीं देते। समुद्र मंथन के समय जब विष निकला तो शंकर को पिला दिया और लक्ष्मी निकली तो स्वयं ले लिया। मैं आपके कपट को जानता हूं, महाकपटी हैं आप, लेकिन आपने आज अच्छे घर बयाना दिया, आज मैं आपको ठीक करूंगा। परम स्वतंत्र न सिर पर को भावई मनई करई तुम सो, जो मन में आता है सो करते हैं। परम स्वतंत्र हो गए हैं, आपको कोई ठीक करने वाला नहीं है, लेकिन मैं आपको ठीक करूंगा। जाइए, मैं आपको तीन श्राप देता हूं। पहला श्राप, जिस मनुष्य का शरीर धारण करके आप गए हुए थे वही मनुष्य बन करके आप जाएंगे। दूसरा श्राप, जिस प्रकार से जो बंदर का चेहरा आपने मुझे दिया यही बंदर आपकी सहायता करेंगे। तीसरा श्राप, जिस प्रकार से आज मैं विश्व मोहिनी के वियोग में तड़प रहा हूं, रो रहा हूं, उसी प्रकार से आप भी अपने पत्नी के वियोग में तड़पेंगे, रोएंगे। तीन श्राप दे दिया देवर्षि नारद ने। और जैसे ही श्राप दिया, भगवान ने अपनी माया हटा ली कि जब हरि माया दूरी निवारी और नहीं तहां रमा न राजकुमारी। जैसे ही भगवान ने अपनी माया हटाई, ना वहां पर राजकुमारी विश्वमोहिनी है, ना वहां पर लक्ष्मी जी हैं। भक्त के सामने अगर कोई खड़ा है तो भक्त का भगवान खड़ा है। देवर्षि नारद हाथ जोड़ के खड़े हो गए, नाथ हमसे बड़ा अपराध हो गया, हमने आपको श्राप दे डाला। भगवान ने कहा आपने श्राप नहीं दिया, मैंने तो श्राप आपसे लिया। मैं अपनी टीम में उसे ही शामिल करता हूं जिस पर मुझे बड़ा विश्वास होता है। मैं अपना कार्य सबसे नहीं कराता हूं। और ध्यान रखिएगा, भगवान की कथा में अगर आपको कुछ करने का अवसर मिले तो आप ये समझिए कि भगवान ने आपको अपनी टीम में शामिल किया हुआ है, वरना पैसे धरे के धरे रह जाते हैं महाराज, नहीं लग पाते धर्म कार्य में, नहीं हो पाते, कर नहीं सकते आप। लेकिन आपके द्वारा अगर किसी का कल्याण हो रहा है, आपके द्वारा अगर भगवत चर्चा हो रही है, तो निश्चित रूप से ये ठाकुर जी की विशेष कृपा है।
भगवान ने कहा मुझे आप पर विश्वास था, इसीलिए मैंने इस लीला में आपको शामिल किया और मैं अपने भक्तों का सदैव कल्याण चाहता हूं, इसीलिए मैंने ये पूरी लीला रची, क्योंकि आपके भीतर अहंकार पल रहा था। देवर्षि नारद को कहा जाइए भगवान शिव जी के नाम का उच्चारण करिए, आपके मन को शांति मिलेगी। वही दो जो रुद्रगण थे उन गणों को शाप दे दिया, जाओ राक्षस बन जाओ, और वही गण शापित होकर के रावण और कुंभकर्ण बन के आए और भगवान राम का अवतार हुआ।